कवरेज जारी है, सूची आ चुकी है सामने कांग्रेस की तीसरी सूची। सुमित, लगातार हम लोग चर्चा कर रहे हैं क्योंकि तीसरी सूची अब सामने आ चुकी है, पंचानवे नाम हो गए फाइनलाइज। लगातार विश्लेषण भी हम लोग कर रहे हैं। बड़ी चीज ये कि दबदबा किसका नजर आया अब तक पंचानवे नामों पर, इसकी चर्चा जरूरी।
देखिए 19 नामों की बिल्कुल 19 नामों की लिस्ट जारी हो गई है।
बीजेपी में किसका दबदबा, उसकी भी बात करिए सुमित।
तीसरी लिस्ट 19 नामों की जारी की है कांग्रेस ने और कांग्रेस के जो प्रवक्ता हैं, जो नेता हैं, वो कह रहे हैं कि भैया जल्दी कल परसों में और लिस्ट हम जारी कर देंगे। सहयोगी शशि भी बता रहे थे कि कल परसों में ही हो सकता है कल ही एक लिस्ट और जारी हो जाए, छोटी सी लिस्ट जारी कर सकती है। दबदबे की बात आप कर रहे हैं आशीष, तो दबदबा दोनों ही बड़े नेताओं का, ashok gehlot, वसुंधरा राजे, जो खबर आ रही है दोनों का ही, और जो नाम हम देख रहे हैं।
जी, नरेंद्र बुडानिया तारानगर से कैंडिडेट हैं, उनकी प्रतिक्रिया आई है टिकट मिलने के बाद, क्या कहा है देख लीजिए, उसके बाद में बातचीत को आगे बढ़ाएंगे।
विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने कमर कस ली है। चूरू जिले की बात करें तो हमारे पास हमारे साथ है आज चूरू जिले के वरिष्ठ कांग्रेस नेता जो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा में आज तक सफलता प्राप्त की है। जी हाँ, हमारे साथ है तारानगर के विधायक नरेंद्र जी बुडानिया। बात करते हैं इनसे। सर, क्या कहेंगे आप, तारानगर में किस तरह के विकास हुए हैं, क्या इस बार मुद्दे रहेंगे?
तारानगर में हमने हर क्षेत्र में काम किया है। हमने कृषि के क्षेत्र में एक मिसाल कायम की है। बीजेपी के समय में 2005 में तारानगर की नहर का रकबा काट दिया गया था। फिर 2008 में विधानसभा चुनाव हुए, तब इस वक्त के बीजेपी के उम्मीदवार उस वक्त चुनाव लड़ रहे थे, तो उन्होंने कहा, उन्होंने झूठे टेंडर जारी करवाए, झूठे सर्वे कराया कि हम नहर बना देंगे। वो 10 साल तक कुछ नहीं कर पाए। इस 10,000 के अंदर जो है वो 60 किलोमीटर नहर का रकबा आएगा, तैंतीस गांव, बत्तीस गांव शामिल होंगे इसमें, टोटल 65 गांव इसमें लाभान्वित होंगे, 90,000 किसान लाभान्वित होंगे। ये किसान की जीवन रेखा है <coughs> जो कांग्रेस के राज में नहर बनी है तारानगर की किसानों के लिए, और बीजेपी ने उनके पेट पर लात मारी है, उनका रकबा काट करके। आज चुनाव इसी के बीच होगा, यही मुद्दा होगा कि एक तरफ नहर बनाने वाला है और एक तरफ नहर काटने वाला है। अब जनता किसको पसंद करती है, सबसे बड़ा मुद्दा यही है।
तो सर, क्या जीत के लिए आप आश्वस्त हैं?
100% आश्वस्त हूं, 20,000 प्लस वोटों से जीतूंगा।
बिल्कुल, ये थे नरेंद्र बुडानिया जो कह रहे हैं जीत के प्रति अपने खुद को आश्वस्त मान रहे हैं और इनका मुकाबला भी राजेंद्र राठौड़ से है। तारानगर से ये अपनी जीत तय मान रहे हैं। मैं नवरत्न प्रजापत, जी मीडिया, चूरू।